जादुई पेड़। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक जादुई पेड़ था। इस पेड़ की पत्तियां सोने के और फल मीठे थे, लेकिन इस पेड़ का खास फल सिर्फ उसके नीचे के सभी बच्चों को ही मिलता था। एक दिन गांव के एक नौजवान लड़के ने जादुई पेड़ को देखा और सोचा कि क्यों ना इसका फल खाने का अनुभव किया जाए। उसने पेड़ के नीचे आकर फल लिया, लेकिन फिर वह अचरज में आ गया। उसके हाथ में जब वह फल था तो वह केवल एक साधारण सेब था, पर उसने सोचा शायद इसका वास्तविक जादू उसकी सेवा करने में है। उसने वही सेब लेकर गांव के गरीब बच्चों के पास जाकर दिया। जैसे ही वह सेब खाते, वे सभी बच्चे खुश हो गए और उस लड़के का अगले दिन जब वह लड़का वापस आया तो उसने फिर से वही साधारण सेब लिया और फिर से उसने उसे बच्चों को दिया। इस प्रकार वह हमेशा उस जादुई पेड़ के फलों को सबकी सेवा में उपयोग करता रहा। और उसकी सहानुभूति को देखा और उसके लिए एक आदर्श मान लिया। उस छोटे से लड़के ने साधारण काम से जादू बना दिया। उसने उस जादुई पेड़ को वास्तविक रूप से जादुई बना दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें कभी-कभी जादू नहीं।